भूत प्रेतों ने किया है इस मंदर का निर्मान एक ही रात में खड़ा किया गया था ये मंदर, आज भी है अधूरा आज तक कोई नहीं कर पाया मंदर में मौजूद खंबो की गिंती भोले नाथ, जुने भूत नाथ भी कहा जाता है माना जाता है कि देवो के देव महदेव, देवी देवताओं और इनसानों के भगवान तो हैं ही इसके अलावा भूत और दानव भी उनको पूझते हैं और शिवजी को आराध्य मानते हैं ये बात भी सब जानते हूंगे कि भगवान शंकर की शादी में देवी देफताओं के साथ साथ भूत प्रेद भी बाराती बन कर आये थे। इन्हें सभी देवी देफताओं से अनोखा माना जाता है। इनके पूजा मूर्ती और शिवलिंग दोनों के रूप में की जाती है। भारत में इनके लाखो मंदिर है। लेकिन आज हम आपकों के एक ऐसे अनोखे मंदिर के बारे में बताने जा रही हैं जिसका निर्मान भूतों ने किया है। जो कि सुनने में तो अजीब है लेकिन बिलकुल सत्ते हैं। तो आईए जानते हैं इस अनोखे मंदिर की अनोखी बाते। आज तक हमने आपको शिवजी के ऐसे मंदिरों के बारे में बताया है जिनका निर्मान राजा, महराजा, देफताओ और इनसान ने किया है। लेकिन ये बात बोलने में भी बड़ी अजीब लगती है कि किसी मंदिर का निर्मान भूत प्रेतों ने किया हो। रात उराद बना ये मंदिर आज भी अधूरा है। कहा जाता है इसे बनाते बनाते जब सुभा हो गई तो भूतों को काम अधूरा छोड़कर जाना पड़ा। आज भी इस मंदिर को देखने पर यही लगता है किसका निर्मान अधूरा रहे गया है। इस मंदर की हिरान कने वाली बात ये है कि इस मंदर के निर्माण में मिट्टी, सीमेंट और चूने का प्रयोग नहीं क्या-क्या, ये मंदर पत्थर की बड़ी-बड़ी शिलाव से बना है यहां के एक और खास बात यह है कि इस मंदिर में लगे पत्थर दूर दूर तक नहीं मिलते यह मंदिर देखने में बाहर से जितना सुन्दर है उतना ही अंदर से है भारत से ही नहीं बलके विदेशों से भी लोग इस मंदिर को देखने आते हैं सुम्वा के दिन यहां भक्तों की भीड जादा देखने को मिलती है कहा जाता है इस मंदर के चारों तरफ खंबे बने हुए हैं लोगों का मानना है कि इन खंबों की गिंती आज तक कोई नहीं कर पाया यहाँ आने वाले लोग इस मंदिर के बारे में जानकार दंग रह जाते हैं यहाँ आने के बाद लोगों के मूँ से एक बात जरूर निकलती है महादेव के अनेकों मंदिरों के दर्शन किये लिकिन इस मंदिर की खासियत कुछ निराली ही है जो हर किसी को हिला कर रख देती है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद